इस विहंगम नजारे को ध्यान से देखिए संभवत या हमको बड़े-बड़े शहर बनाने में इतना मेहनत नहीं करनी पड़ेगी जितना इन हजारों साल पुराने व्रक्षों को तयार करने में मेहनत लगी होगी इस कुवे को तयार करने में मेहनत लगी होगी और इस हरियाली को सहेजने में मेहनत लगी होगी इस जगे का मैं परिचे करवाओं उससे पहले मैं इस खूबसूरत नजरिये को दिखा के अपने आपको गौरानमित महसुस कर रहा हूँ ये हमारे एक मित्र का कुवा है और इसकी बड़ी इतिहास है क्योंकि इस कुवे का और इसके पास में कुवे का राज़ परिवार से सीधा संस्बन रहा है यहां से पानी कभी जाता था क्योंकि इसका एक नाम है गंगा जलिया गंगा जल की तरह यह पानी पवित्र और मीठा था इसका इतिहास सीधा राजपरिवार से या सेकड़ो सेकड़ो साल पुराना जुड़ावा है काल का मा का मंदिर भी है यहां काल का मा का मंदिर है मैं मंदिर के दर्शन करें उससे पहले इस विहंगम नजारे को हम जिस परियावन की बात कर रहे हैं जिस हरियाली की बात कर रहे हैं या जिस परेशानियों की बात कर रहे हैं उसका सबसे बड़िया समाधान ये बड़े बड़े वरगद और पीपल के वरक्षे हैं फो सकता है शुरुआत में इनको लगाने में 2-5 साल मेहनत की होगी लेकिन उसके बाद में KIसी देव की तरह सिर्फ दिया है इंको लेने की जुरॉत नहीं पड़ी ने इनको पानी पिलाने की जुरॉत नहीं पड़ी आकास से यह हवा वायू ले लेते हैं मतलब कारवन डायक्षड ले लेते हैं इस विहंगम नजारे को आप देखिए यहां पूरा ग्रामीर परिवेश दिखता है वैसे तो यह शिरोई सहर का नजारा है लेकिन यहां गो माता है गो माता की सेवा है एक वो कुवा है जिसका इस तरह से बनायवा है देवेंदर सिंग्य है हमारे साथ में जिनका बहुत नजदीकी है राजपरिवार से इस कुवे के मालिक वर्तमान में आप ही है जो इसको सहिज रहे हैं बहले ही इनकी आस्था कॉले चलती है बहले ही यह संसार की दौड में बराबर दौड रहे हैं लेकिन ये इस अपनी जड़ों को जड़ों को जमीन के उपर रखते हैं मैं इससे विहंगम नजारे को दिखा के अपने आपको गौरानुत महसूस कर रहा हूँ एक सघन चाया आपका यहां महसूस करते हैं कि यहां टेंप्रेचर रूटिन टेंप्रेचर से कम है सिरोही में पावागडवाली महाकाली का बड़ा प्रभाव है लोग मानते हैं यहां के महराजा मानते हैं लेकिन पावागडवाली महाकाली के मंदिर यहां इस कई कुओं पे हैं यह गंगा जलिया कुओं इस बर्गद के विशाल बर्गद के नीचे माताजी विराजमान है हम मा के दर्शन करें शाक्षात पावा गडवाली मा जिनको जो अपनी स्वेच्छा से यहां पदा रहे थे हमारे साथ मैं नीके भगते हैं देविंदर सिंग जी जो इस कुए की देखरे करते हैं देखरे कमीन्स कि मालिक तो माई है लेकिन इनको ये जिम्मेदारी दी है माने हम मा के दर्शन करें भाव पूर्ण दर्शन करें ये मा काली पावा गडवाली मैं देविंदर सिंग जी मैं आपको पहले तो सुभकामना है कि आप मा का मंधिर वहा बताते हैं यह थोड़ा इस कुवे की विहंगम ता और मां के इस विहंगम नजारे को बताएं सब्सक्राइब सबसे पहले आपका बहुत स्वागत है कि आप इतना अच्छा सा यह कारी कर रहे हैं कि पूरे स्विर्ववासियों को और बाहर वालों को भी आप स्विर्व की जो नीजी जा हुआ हुआ है उस बांद के नीचे जो कालका जी का जो मेन मंदिर है उसकी औरन में परिवार के समय के जितने भी को आपको देखता है यह भी 가장 माताजी का बड़ा ही चमतकरइकo प्रभावच डापनेंत इसके नीचे मंदिर में माता जी के विराज माने, इसके नीचे नीचे मंदिर बना हुआ है, यह काफे वर्शों के नीचे मंदिर के समय ऻुक्त को गंगाजलिया में एक करynnदिर की विख्या, पढ़ता है इस तरीके इसका पानी है और एक समय में राज परिवार में आपके जो किला जो बना हुआ है शिरोए का मुख्य दूर विजिसे कहते हैं जब पानी की कमी आई थी तो इन्हीं को से वहां पर पानी सप्लाई की गई थी इसी कारण से इनका नाम और इनका जो वास् जब से निचे मंदिर बना हुआ है बड़ा ही चमतकार मंदिर है अब जबसे हमारे हाथ में यह आया है मेरे तीसरी पीड़ी का हूं में जी और इसकी पूजा वगईरा हम करते हैं और पास में सेंट पॉल के बाहर रहते हैं और जब भी समय मिलता है गौमाता यहां रखे और बीखक है हैं और अधाय और इसा लगता है कि यह संट का यहां पेशानी ब्यूंटे रहा है हा दो भीगा जमीन आपने वर्गत को दे हुई है जी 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 आप यह देखे कितने जन्तों इतने इसे पक्षे गर्मी की सीजन में आजपास कोई भी फल नहीं पकते हैं अब आप इन चिडियाओं को इन पक्षियों को आप क्या देंगे क्या बात है अद्भूद अद्भू इसके सीजन में नीम की जब निमबोली नीचे गिरती है तो सहस्त्र नीम छोटे-छोटे खड़े हो जाते हैं ठीक बात है लेकिन आपने कभी वट पीपल कितने ही गिरेंगे लेकिन एक भी नहीं दिखा होगा आपन दिवार पे कुओं के अंदर वहां हो जाते हैं इसका का भगवान शंकर भगवान विष्णु और प्रमाजी के तीनो वरक्ष द्योतक हैं इसमें आप जिसके नीचे बैटे हैं यह भगवान संकर का वरक्ष उनके अनुरूप कहा जाता है वट को पीपल विष्णु को और पाकर जिसे हम उबरा कहते हैं वो ब्रमाजी है अब इसक कितने भी आप धरती में डाल दीजिए किसी भी जमीन में डाल दीजिए बीज अपने आप कभी भी नहीं बनते हैं पक्षी जब इसे खाएगा और पेड में परिपक्वा करेगा तो ही यह तीनों खड़े होंगे इसलिए पीपल को बचाने के लिए पक्षी बचाने पड़ देविंदर सिंग जी आप वाकई में भागशाली हैं मैं इस वियंगम नजारे के साथ मैं मेरी बात को विराम दुँगा लेकिन आप जमीन से जुड़े हैं यह इसी को जमीन से जुड़ना कहते हैं यह आप भले ही आप कॉलेज के कारियों को निप्टाते हैं संसार के जो जो भी संसारिक जीवन है दिर्म है उसको निप्टाते हैं लेकिन मा की शरण में आते हैं और हम मिलके एक बार कालिका मा की जै बोलेंगे बोलेंगे कालिका मात की जै उलाज के आनंद की जै